Ajay Devgn ये नाम किसी के लिए ऐसा नहीं है कि पहली बार सुना होगा। हमें आदत है इनको पर्दे के सामने मार धाड़, एक्शन, रोमांस, कॉमेडी सब कुछ करते हुए देखने की, परफेक्ट हीरो मटेरियल। लेकिन क्या आप जानते हो सिर्फ कैमरा के सामने नहीं, ये कैमरा के पीछे से भी हीरो बन सकते हैं। सकते क्या, बन गए समझो। bholaa का teaser आ गया है बॉस। हाँ जी, वही रीमेक वाली फिल्म जिसका अनाउंसमेंट जब हुआ था सबने जोर से चिल्ला दिया ये नहीं चलेगी बॉस। और आज गारंटी देती हूँ मैं आपको, सिर्फ 2 मिनट का छोटा सा क्लिप देखना है और उसके बाद दिमाग अपने आप अपना फैसला बदल लेगा। देखो, मास सिनेमा अभी तक पूरी तरह साउथ फिल्म इंडस्ट्री के नाम था। चाहो तो KGF देख लो या फिर RRR उठा लो, इवन पुष्पा, सबके सब फायर हैं बॉस। वहीं बॉलीवुड को मास बनाना नहीं आता, ये इल्जाम काफी ज्यादा लगे हैं पिछले एक साल में, लेकिन Ajay Devgn आपकी सारी शिकायतें दूर करने वाले हैं। ये बंदा जब जब डायरेक्टर की कुर्सी पे बैठता है ना, बॉलीवुड को समझ लो कुछ बिल्कुल हटके गिफ्ट करता है। शिवाय, रनवे 34 एकदम बवाल है दोनों मूवीज। bholaa का teaser ऑनेस्टली बोलूं मुझे लग रहा है मास विद क्लास का स्पेशल कॉम्बिनेशन जो बहुत मुश्किल से देखने को मिलता है किसी भी फिल्म में। जो ओरिजिनल फिल्म थी ना कैथी, वो तमिल इंडस्ट्री के लिए गेम चेंजर साबित हुई थी। मास सिनेमा का स्टाइल बदल के रख दिया था उसने। और सच बताऊं, Ajay Devgn ने सबसे बढ़िया काम यही किया कि वो उस फिल्म को सीन बाय सीन रीमेक नहीं कर रहे हैं, सिंपल कॉपी पेस्ट बिल्कुल नहीं। इन्होंने खुद का अपना एक स्टाइल दिया है bholaa फिल्म के अंदर, सीन्स को बदल दिया, कहानी में भी थोड़े बहुत चेंजेस जरूर किए होंगे। स्पेशली जो फिल्म का टाइटल बदलकर कहानी को शिव भगवान से जोड़ा गया है, वो इस रीमेक फिल्म को एक नया फ्लेवर दे रहा है, कुछ डिफरेंट, बिल्कुल अलग। साउथ मूवीज में जो कल्चर की बातें हम करते हैं और स्पेशली बोला जाता है कि बॉलीवुड ये सब चीजें कभी नहीं बना सकता, Ajay Devgn ने इस चैलेंज को काफी सीरियसली लिया है और एक मास ड्रिवन फिल्म को हिंदू कल्चर से जोड़कर सिनेमा की शक्ल दे दी है। और तुमने वो गाना सुना teaser के बैकग्राउंड में, आज फिर जीने की तमन्ना है, इसका यूज किसी मास फिल्म में इस तरीके से किया जाएगा मैंने तो बिल्कुल नहीं सोचा था। प्लस ये दीपक डोबरियाल का विलन वाला कैरेक्टर देखा कि नहीं, क्या जबरदस्त ट्रांसफॉर्मेशन दिया है बंदे को, नेगेटिव शेड में मार डाला भाई। वरना कॉमेडी में इनको देखकर सच बोलूं आंखें थक गई थी मेरी, टैलेंट वेस्ट हो रहा था बार बार। तबू मैम का कैरेक्टर भी बढ़िया लग रहा है मुझे तो। दृश्यम से जो दोनों के बीच में नोकझोंक वाली केमिस्ट्री चालू हुई वो bholaa में भी सेम टू सेम है। वैसे सच सच एक बात बताऊं, इस फिल्म में Ajay Devgn एज एक्टर या फिर Ajay Devgn एज डायरेक्टर, दोनों में से किसके लिए ज्यादा एक्साइटेड हूँ समझ नहीं आ रहा। एक्शन सीन्स प्लस ये डार्क डायलॉग डिलीवरी एकदम माहौल सा बना दिया teaser में इन दोनों चीजों ने। कुछ मिस्ट्री सस्पेंस टाइप का भी फील हो रहा है ये अजीबोगरीब सीन्स देखकर। कहानी ओरिजिनल फिल्म से थोड़ी बहुत बदल दी है इन्होंने। प्लस VFX वगैरह भी बढ़िया लग रहे हैं यार मुझे तो। अब DC Marvel जैसा एक्सपेक्टेशन मत रखना, वहाँ पैसे भी हजारों करोड़ लगते हैं। यहाँ Ajay Devgn ने सिर्फ 100 करोड़ में ऐसी क्वालिटी अचीव कर ली, उसके लिए तारीफ तो जरूर होनी चाहिए, कोशिश तो की है कम से कम। देखो, मैं कभी सपोर्ट नहीं करती हूँ ये रीमेक वाला फंडा, लेकिन अडेप्टेशन के खिलाफ मैं बिल्कुल नहीं हूँ। इन शॉर्ट वहां से आइडिया उठा लीजिए और उसको अपने देसी फ्लेवर के हिसाब से एक नई शक्ल दे दीजिए। इसमें मेहनत भी लगती है और पब्लिक को मजा भी आता है। तो क्या बोलती है पब्लिक, क्या फैसला है आपका Ajay Devgn के लिए? bholaa का teaser पास हुआ या फेल, 10 में से कितने नंबर मिलेंगे इसको आपकी तरफ से? क्या 10 में से 9 रीमेक्स की तरह ये फिल्म भी बर्बाद होगी या फिर दृश्यम 2 की सक्सेस रिपीट करेंगे Ajay Devgn? फटाफट बोलो जो भी दिल में आ रहा हो। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको इंस्टाग्राम पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.